पूर्व सांचाद अमर सिंग ने एक अगर को दुनिया को अलविदा कह दिया था बगर निधन के बाद भी वो अगसर चर्चाओं में बने रहे थे अमर सिंग सिर्फ राचली तेक दुनिया में नहीं बलकि क्लैमर वर्ल्ड में भी काफी रुत्वा रखते थे उनसे जुड़े कई किस से हमेशा खबरों में बने रहते हैं फिर चाहे वो अमिताब बच्चन से जुड़े हूँ या फिर राजनीतिक दलों की साथ अमर सिंग कैसा ही किस सातत कालीन कॉंगरेस सांसद मनी शंकर अयर से जुड़ा है जिनके नशे मित्धुत होने के कारण अमर सिंग ने उनकी पटाई कर दी थी और ऐसी बाते कह दी थी जिन पर काफी ववाल मच गया था ये सब बात जानते हैं कि अमर सिंग राजनीतिक पार्टियों में नहीं बलकि बॉलिवूड की पार्टियों में भी शामिल होते थे बात साल 2000 की है जब एक हाई प्रोफाल पार्टी में अमर सिंग पहुंचे थे इसी पार्टी में मनी शंकर अयर भी मौझूद थे जिससे अयर काफी नारास थे और इसी नारासगी को लेकर वो अमर सिंग के पास पहुंचे थे अयर और अमर सिंग के बीच इसी बात को लेकर विवाद बढ़ा और उन्होंने कहा कि मैं पहले भी मौलाम सिंग यादब के था और हमेशा रहूँगा अमर सिंग ने अयर से कहा कि अफसरवादी तुम हो जो पहले कॉंग्रेस में थे फिर मम्ता भनर जी के साथ चले गए और अपने फायदे के लिए कॉंग्रेस में वापसी करें ये बात अयर को पसंद नहीं आई और दोनों के भी चितना विवाद बढ़ा के अयर ने अमर सिंग को उद्योग पतियों का दलाल कह दिया और ये तक कह डाला कि तुम अमबानी के उत्ते हों अयर के मूँ से ऐसी बाती सुनकर अमर सिंग ने हस्ते होए कहा कि चलो ठीक है कि तुम अमबानी के मामले में तुम वर्जिन हूँ मँगर उद्योग पतियों से जित्रे रिष्टे कॉंगेर्स की रही है उसके आगे अमर सिंग ने कहा कि ये तुम नहीं तुम्हारा नशा बोल रहा है जिस पर अयर बोले कि ये बात ही मेरे दिल और दिमाग बोल रहा है बस फिर क्या था दोरे के बीच विवाद बड़ा अमर सिंग ने कहा मोटे मनी शंकर अयर शराब के नशे में धुत तेरा सारा शरीर डोल रहा है फिर पार्टी में अमर सिंग ने अयर का गला पकड़ कर उने पटक किया इस पूरे किस्से का खुला साथ खुद अमर सिंग ने एक इंटर्व्यू में किया था इसकी चर्चारून के निधन के बाद भी होती इस कारेक्रम में फिलाल के लिए बस इतना ही बाकी देश और दुनिय से जुड़ साजी तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े ने नेक्स नाइन लाइफ के साथ और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ है तो इससे लाइक शेर और कमेंट जरूर करें साथी साथ हमारे चैनल नेक्स नाइन लाइफ को भी सरू सब्सक्राइब तरू